नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि नहाने के बाद तुरंत सिंदूर लगाना शुभ होता या अशुभ है। मेरे साथियों, वास्तुशास्त्र में जीवन को बेहतर बनाने और नकारात्मकता को दूर रखने के कई तरीके बताए गए हैं। इसमें घर की दिशाओं और वस्तुओं को शुभ और अशुभ घटनाओं से जोड़ा गया है। यदि घर में सारे काम वास्तु के अनुसार किए जाए तो इंसान खुद ब खुद तरक्की की सीढ़ी चढ़ने लगता है, लेकिन वास्तु से जुड़ी एक छोटी सी गलती भी इंसान को बर्बाद करने के लिए काफी है। तो आइए आज आपको जाने अनजाने में होने वाली पांच ऐसी गलतियों के बारे में बताते हैं जिनके वास्तव में बहुत बुरे नतीजे बताए गए हैं। जिसमें पहला है कि अक्सर लोग बाथरूम में कपड़े धोने के बाद बाल्टी में बचा पानी यूं ही छोड़ देते हैं, लेकिन वास्तु के अनुसार ऐसा करना बहुत ही अशुभ होता है। बाल्टी में गंदा पानी भरकर रखने से हमारे जीवन पर बुरा असर पड़ता है और घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश हो सकता है, घर की सारी सुख शांति खत्म हो सकती है। दूसरा है, यदि आप नहाने के बाद तेज धार वाले किसी उपकरण का इस्तेमाल करते हैं तो सावधान हो जाए। वास्तु के अनुसार नहाने के बाद कभी नेल कटर, ब्लेड या रेजर जैसे धारदार उपकरणों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ऐसा करना बहुत ही अशुभ हो सकता है। तीसरा है, घर के बाथरूम में कभी भी खाली बाल्टी न रखें। वास्तु के अनुसार बाथरूम में रखी बाल्टी या टब को हमेशा पानी से भरकर रखें। यदि आप इन्हें पानी से भरकर नहीं रख सकते तो इन्हें उल्टा करके भी रखा जा सकता है। ऐसा करने से आप किसी बड़े नुकसान से बच सकते हैं। चौथा है कि सुहागिन महिलाओं को नहाने या बाल धोने के तुरंत बाद मांग में सिंदूर नहीं भरना चाहिए। वास्तु के अनुसार ऐसा करने वाली महिलाओं पर बहुत बुरा असर हो सकता है। उनके मन में बुरे विचार जगह बना सकते हैं। घर की सुख शांति भंग हो सकती है, पारिवारिक कलह बढ़ सकते हैं। अब पांचवा है कि नहाने के बाद बाथरूम के फर्श को वापस से अच्छी तरह साफ करें। बाथरूम का फर्श हमेशा गीला रहने से घर को आर्थिक तंगी घेरती है। साथ ही बाथरूम को गंदा न रखें और सभी चीजों को सही स्थान पर ही रखें। तो मेरे साथियों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो एक प्यारा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हर हर महादेव।